ज्यान पंडित बोले रूद्राभिशेक से मनुवानशित फल की प्राप्ती माना जाता है कि रूद्राभिशेक कराने से भगवान शिफ प्रसंद होते हैं इससे मनुवानशित फल की प्राप्ती होती है सावन माह में रूद्राभिशेक का बड़ा महत्व है ज्यान पंडित की माने तो सावन में बड़ी संख्या में लोग रुद्राभिशेक कराते हैं वे पत्ना के लोहानीपूर में उमाशंकर प्रसाद के घर रुद्राभिशेक के लिए पहुँचे थे उमाशंकर और उनकी पत्नी प्रीती हर साल रुद्राभिशेक कराते हैं दोनों की भगवान शिव के प्रती असीम शद्धा है बतादे कि शिव मंदिरों में भी लोग रुद्राभिशेक कराते हैं हाला कि कोरोना की वज़से लोग घरों में ही रुद्राभिशे करार हैं। कहा जाता है कि सावन में रुद्राभिशे कराने से सभी देवों के अभिशे का फल मिलता है। रुद्राभिशे के स्पावन मौके पर अशोक सिन्ह, शंकर प्रसाद और शशांक सौरब सहित बड़ी संख्या में लोगों ने शिर्कत की. सबसे पहले देखने के लिए सबस्क्राइब करें.